Very good evening dear students, welcome to Adda247. This is your mentor Saurabh Singh and I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और कुछ लोग बहुत ज़्यादा खुश भी होंगे क्योंकि SBI ने notification जारी किया है circle based officer that means कि cbo के लिए, और ये 2021-22 that means की notification आप तक पहुंच ही चुका होगा, नहीं पहुंचा है तो मैं इस पूरे सेशन में आपको एक एक पॉइंट्स जो इस notification की है उसके बारे में बताऊंगा कि किन किन बातों का ख्याल ख्याल रखना है आपको, कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं और क्या कट ऑफ मार्क्स रहा है पिछली बार या Syllabus में क्या चेंजेस हैं, because एक बड़ा बदलाव देखने को मिला है इस बार cbo के Syllabus में, क्योंकि cbo का एग्जामिनेशन जो था SBI CBO पिछले साल पहली दफ़ा हुआ था और इस बार दूसरी दफ़ा है। Vacancies कितने हैं सब कुछ यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं हम लोग इस सेशन में। सारे पॉइंट्स आपको इस थंबनेल पर नजर भी आ रहे होंगे कि हम लोग जो भी सर्कल बेस्ड Vacancies हैं या फिर qualification, age, syllabus, full strategy, salary कितनी है, कट ऑफ क्या रही थी। लेकिन कट ऑफ का थोड़ा सा मैं कहूँगा कि मापदंड इस बार अलग होने वाला है। So let's talk about everything one by one. Start करते हैं। एक बार सबसे पहले ओवरव्यू की बात करते हैं कि SBI CBO का जो notification है, जो वैकेंसी है, इसमें हमारे पास किन किन पॉइंट का ख्याल रखना है। तो एग्जामिनेशन का जो हमारे पास लेवल uh, है वो of course national level examination है। We always see this SBI as national level examination. Mode of application जो है वो ऑनलाइन है। एग्जामिनेशन का मोड भी क्या रहेगा, ऑनलाइन रहने वाला है। Salary जो है वो 2021 में जो अपडेटेड Salary है, जो अपडेट हुई है Salary में, ऑफकोर्स बैंक के एग्जामिनेशन, बैंक के जितने भी पोस्ट हैं सबके सैलरीज अपडेट हुई हैं, उसके आधार पे कुछ पहले जो Salary थी दो हज़ार बीस के दो हज़ार बीस के समय cbo के लिए वो भी उतना अच्छा नहीं था, मतलब इन the sense thirty, अच्छा क्या बोलते हैं, थर्टी फाइव टू फोर्टी थाउजेंड के आसपास था, but now the salary is approximately seventy thousand including all the allowances. So now the salary is also very very good. Exam phases यहाँ पर तीन uh, बिंदुओं पर हैं। एक हमारे पास है ऑनलाइन रिटन टेस्ट, सेकंड हमारा स्क्रीनिंग है, उसके बाद इंटरव्यू है। ये तीन फेजेस हैं एग्जामिनेशन के। Again we can say number of vacancy हमारे पास 1100 प्लस 126 बैकलॉग, that means कि 1226 वैकेंसी हमारे पास है। ये एड ऑन क्या हो सकता है इसमें, नहीं हो सकता, उस पर भी बात करना शायद उतना सही नहीं होगा। Now education qualification में ऑफकोर्स कहा गया है कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए और दूसरी बात आपकी एज लिमिट जो होनी चाहिए 21 से 30 साल होनी चाहिए और job location across India, that means कि जो भी सर्कल है, जिस सर्कल के लिए आप फॉर्म भर रहे हैं उस सर्कल में होगा। वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो S B I dot co dot in है, जिस पे हम लोग सारे नोटिफिकेशंस को पढ़ सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं इसके बाद इवेंट्स पे, क्या क्या इवेंट्स डेट हमारे पास cbo के लिए हैं। तो important dates for you know event dates of SBI CBO 2021-22। आज मतलब कि 8 दिसंबर को notification आता है आपके सामने, कल से फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा, मतलब कि नाइन्थ ऑफ दिसंबर से लेके ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर तक फॉर्म भरा जाना है। मतलब 20 दिन का वक्त हमेशा हर एक बैंक एग्जामिनेशन जब notification जारी करती है तो वो 20 दिनों का वक्त देते हैं। इन लोगों ने भी अपना 20 दिनों का वक्त दे रखा है। डाउनलोड कब करना है आपको call letter, that means call letter कब जारी करने की एक्सपेक्टेशन है, टेंटेटिव डेट जो बताया गया वो बाई बारह जनवरी ऑनवर्ड्स ये बताया गया है आपके एप्लीकेशन फॉर्म में। That means कि आपके notification में बताया गया कि 12 जनवरी से हम लोग कॉल लेटर जारी कर सकते हैं। टेंटेटिव वर्ड का भी वहाँ पर जिक्र किया गया है। उसके बाद टेस्ट जो हमारा है, जो ऑनलाइन रिटन टेस्ट है, उसको हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं जनवरी 2022 में। दैट मीन्स कि we can say, we can assume that last week of you know 12 से अगर है तो 10 दिन का, एक हफ्ते का वक्त तो जरूर देते हैं वो डाउनलोड करने के लिए। दैट मीन्स 19-20 तारीख तक पहुंच जाएगा आपका डाउनलोड करने का वक्त, इतना गैप रखते हैं वो examination. That means last week of you can say January we should expect the examination. That means कि वक्त है, डेढ़ दो महीने का वक्त कह सकते हैं यहाँ पर है, हम डेढ़ महीने जरूर मान सकते हैं। दैट मीन्स कि 45 टू 50 डेज हम यहाँ एक्सपेक्ट कर सकते हैं एग्जामिनेशन के होने में। हम अगर डेज में बात करें ज़्यादा बेटर होगा, बिकॉज क्या पढ़ना है Syllabus भी आपके सामने भी आएगा इस सेशन में, सब कुछ बताऊंगा क्या Syllabus है, क्या अपडेशन है, बिकॉज एक बड़ा अपडेट है इस चीज़ को लेके। इंटरव्यू के बारे में कुछ भी क्लियर नहीं कहा गया, तो टू बी नोटिफाइड कह सकते हैं इस चीज़ को कि ऑफकोर्स वो जारी करेंगे। एक्सपेक्टेशन यही है कि फेब एंड में या फिर मार्च के शुरुआत में आपको नोटिफिकेशन, ये आपका जो नोटिस है इंटरव्यू को लेकर इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। So these are the important dates. That means कल से फॉर्म भरना शुरू होने वाला है, सो गेट रेडी। लेकिन फॉर्म भरने से पहले कुछ बहुत ही बहुमूल्य पॉइंट्स हैं जो हमें ध्यान रखना चाहिए। एक एक करके आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट जो हमारे पास यहाँ पर नजर आ रहा है वो है एजुकेशन Qualification. कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं, क्या इसमें एक्सपीरियंसेस की डिमांड है, बिकॉज ऑफकोर्स cbo का CIRCLE BASED OFFICER हम सबको मालूम है कि ये फ्रेश ग्रेजुएट फॉर्म फिल नहीं कर सकते। बहुत ही क्लियरली बता दूं, फ्रेश ग्रेजुएट फॉर्म फिल नहीं कर सकते। फॉर्म भरने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होनी चाहिए, लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पे मास्टर्स डिग्री की एक्सपेक्टेशन नहीं रखी गई है, आप बस सिंपली ग्रेजुएट भी हैं चलेगा। क्या कहा गया है, graduation in any discipline from recognised university और any equivalent qualification recognised such as by the central government. मतलब कि अगर ग्रेजुएट हैं किसी भी स्ट्रीम से, आप किसी भी स्ट्रीम से अगर आप ग्रेजुएट हैं recognised by the central government, that means you are eligible to fill the form. लेकिन साथ में एक नोट पे कुछ बिंदु कहा गया, कुछ पॉइंट कहा गया, इसको पढ़ के देखते हैं क्या कहा गया। ये सारे शब्द आपके नोटिफिकेशन से ही उठाए गए हैं। कहा गया the date of passing eligibility examination will be the date appearing on the mark sheet और provisional certificate issued by the universities oblique institute. मुझे लगता है ये पॉइंट कुछ खास अहम नहीं होगा, क्योंकि फ्रेश ग्रेजुएट जो है वो एलिजिबल ही नहीं है इस चीज़ के लिए। क्योंकि अगर हम उससे पीछे की बात करें तो जो लोग एलिजिबल हैं इस एग्जामिनेशन के लिए वो सभी लोग के पास मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस है। इसके बारे में हम अगले स्लाइड में रखे हुए बातों को। सो एक्सपीरियंस और you can say post experience academic qualification as on 1/12/2021, मतलब 1/12/2021 के रेफरेंस में आपके पास कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए। सो मिनिमम यहाँ पे मेंशन किया गया है minimum two years experience post essential academic qualification experience as on 1/12/2021 as an officer in any scheduled commercial bank और any rural regional rural bank as listed in second schedule of RBI. ये पॉइंट कहा गया, मतलब कि या तो आप किसी भी शेड्यूल्ड बैंक, कमर्शियल बैंक से होने चाहिए या फिर आप किसी न किसी आरआरबी से होने चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए as on 1/12/2021। That means कि ये जो डेट है ये बहुत अहम होगा उनके लिए, जो एक्सपीरियंस को काउंट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, उनके लिए ये डेट काफी इंपॉर्टेंट होने वाला। मतलब 1/12/2021 तक आपके पास दो साल, मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कहां पे, फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक में या फिर आरआरबीज में, कहीं ना कहीं आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए एज एन ऑफिसर।
As an officer, ध्यान रखिएगा, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है कि एज एन ऑफिसर आपके पास ये, एक्सपीरियंस uh, होना चाहिए। साथ में इसको कैसे आप कैलकुलेट करेंगे, कैसे समझेंगे कि भाई क्या है, तो candidate shall have to submit job profile certified by their existing oblique previous employers, employer और ऑब्लिक एम्प्लॉयर्स कह सकते हैं, with whom they are और they were employed in case their job profile does not match subsequently और in different than Uh, the, the job of scale 1 generalist officer of State Bank of India, then the application of such candidate will be uh, summarily rejected. मतलब अगर आप SBI में ऑलरेडी स्केल 1 ऑफिसर के तौर पे काम कर रहे हैं तो फिर आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा, पहले बोल दिया गया है। At any stage of the recruitment process. Decision of bank in this regard would be final and, uh, binding on all candidates. No representation or correspondence will be entertained by the bank in this regard. That means you must carry the, uh, no demand of this essential, uh, qualification of you know experience. This is actually demand of this, uh, SBI CBO post, for this SBI CBO post. Very clear, बहुत ही साफ सुथरा बताया गया कि भाई आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और वो भी किसी भी जगह, that means कि किसी जगह का मतलब है दो कैटेगरी रखा गया है, स्केड्यूल्ड, uh, कमर्शियल बैंक और आरआरबीज में 2 साल का एक्सपीरियंस एज ऑन 1/12/2021, मतलब 1 दिसंबर 2021 के तौर पे। That's it, nothing else about this experience. मैं फिर से आता हूँ इसमें एजुकेशन Qualification में ग्रेजुएट होने चाहिए आप किसी भी डिसिप्लिन से, बट आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। साथ में बताया गया है कि भाई जो आपका Eligibility का, जो आपका date of passing eligibility examination will be, uh, uh, the date appearing on the mark sheet or provisional, uh, certificate issued by the university or institute. In case the result of a particular examination is posted on the website in the university's oblique institute, a certificate issued by the appropriate authority of a university institute indicating the date on which result was posted on the website. Again, I can say that this particular note is not very much essential because मुझे जो लगता है कि आप में से जो भी कैंडिडेट इस एग्जाम के लिए, uh, एलिजिबल हैं वो सभी लोगों के पास ऑलरेडी ग्रेजुएट होंगे आप सभी लोग, और, uh, इस पॉइंट का बहुत ज़्यादा आपको, uh, नो कंसर्न नहीं रखना है। आगे बढ़ते हैं, let's talk about some more thing. That means now will talk about age criteria. So, uh, very clearly again they have mentioned that the age limit as on 1/12/2021, that means कि 1/12/2021 के तौर पे आप क्या होने चाहिए, not below 21 years and not above 30 years as on 1/12/2021. That is, candidate must have been born not later on later than 1/12/2000, मतलब 1 दिसंबर 2012 के बाद पैदा नहीं होने चाहिए, और not earlier than, uh, 2/12/1991, both date inclusive. मतलब इन दोनों डेट को रखा गया, अगर जिनका बर्थडे इस डेट पे पड़ रहा होगा वो भी इंक्लूड किए जाएँगे, इस बात का ख्याल रखिए, कैलकुलेशन का टेंशन मत रखिएगा, ठीक है। <clears throat> ठीक है, क्लियर? नहीं नहीं, रिकॉर्डेड वीडियो नहीं है, आई एम लाइव परफेक्टली। हाँ, इतनी रात में मैं लाइव हूँ। <laughs> ठीक है, बिकॉज notification ही बहुत लेट इवनिंग आया और यू नो लेट इवनिंग नहीं, इवनिंग में आया था, लेकिन we were very much engage in sessions. आगे बढ़ते हैं। So after this of course age relaxation as per the government norms, जो गवर्नमेंट नॉर्म्स के आधार पे एज रिलैक्सेशन है वही आपके पास यहाँ भी रखा गया है। That means age relaxation will be you know working here. So आप देख सकते हैं अगर ओबीसी से हैं तीन साल, एस सी एस टी से हैं पाँच साल, इसी तरीके से अगर आप पीडब्ल्यूडी से बिलोंग करते हैं दस साल और एक्स सर्विसमैन फाइव फाइव ईयर्स, इस तरीके से आपके पास रखा गया है age relaxation. After this will talk about you know exam phases. Exam phase क्या क्या यहाँ पर है। So of course online written exam on and descriptive, ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर हमारे पास 120 नंबर का एग्जामिनेशन uh, होने वाला है, 120 मार्क्स का पहले तो आपके पास नजर आएगा आपको कि आपका ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है। मैं इसको डिस्क्राइब करूंगा अलग से नेक्स्ट स्लाइड में। हमारे पास इसको मैं अलग अलग से एलेबोरेट कर रखा हूं क्या क्या सब्जेक्ट हैं इस बार, और इस बार 2020 के रेस्पेक्ट में बहुत बड़ा बदलाव है, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा बदलाव है Syllabus को लेके। पिछले साल का Syllabus जो था नॉर्मल ट्रेडिशनल अप्रोच से था, ट्रेडिशनल मेथड से था, लेकिन इस बार का जो ऑनलाइन रिटन टेस्ट है उसका जो अप्रोच है बहुत डिफरेंट है। 120 मार्क्स का आपका ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा, 50 मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव होगा, और उसी तरीके से होगा जैसे कि नो नॉर्मली हमारे पीयू एग्जाम्स में होता है मेंस की परीक्षा में, मतलब right after the online test आपका तुरंत उसी समय uh, आपका डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर भी वैसा ही है। बाकी स्क्रीनिंग होगा यहाँ पर आपका। स्क्रीनिंग में ये वाला जो पार्ट है ये गड़बड़ है थोड़ा सा, ये पार्ट नहीं है, मतलब ऑब्जेक्टिव एमसीक्यूज नहीं हो, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यहाँ पे। स्क्रीनिंग जो आपका है वो नॉर्मली आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से लेके आप एलिजिबल है क्या है, सारी चीज़ों को वहाँ पे चेक करेंगे, उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए भेजेंगे। ऐसा नहीं कोई नो कुछ फ्रॉड या फिर कुछ भी इस तरह का चीज़ है, वो सारे चीज़ें जो उनकी डिमांड है उनको आप वहाँ पे फुलफिल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आपके मार्क्स यहाँ से और प्लस आपके स्क्रीनिंग जो होगी डॉक्यूमेंट्स वाली, उसके बाद इंटरव्यू के लिए काम किया जाएगा आपको। This was actually mention in your you know आपके uh, जो notification उसमें मेंशन किया गया। बाकी उसके बाद इंटरव्यू है आपके पास फिफ्टी मार्क्स के, वर्बल और interview of course that is the thing. Now will try to elaborate this online written test examination. ये जो आपका टेस्ट है इसको अगर आप Syllabus देखेंगे तो काफी बड़ा बदलाव है और बहुत आसान भी है। दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट उसमें और भी एड ऑन है, जैसे कि आपका रिटन टेस्ट का आपका फेज है, मतलब क्या क्या सब्जेक्ट यहाँ पर नजर आएंगे आपको। इंग्लिश लैंग्वेज आपको एज ए सब्जेक्ट नजर आएगा, ऑफकोर्स इंग्लिश लैंग्वेज पहले भी था, इस बार भी है। तीस क्वेश्चन, तीस मार्क्स, तीस मिनट, समय भी काफी दिया जा रहा है। तीस सवाल के लिए नॉर्मली हम अगर आ, किसी भी अपने sbi के भी पीओ या फिर क्लर्क एग्जामिनेशन की बात करें तो ट्वेंटी मिनट्स दिए जाते हैं थर्टी फाइव थर्टी क्वेश्चंस के लिए। यहाँ पर थर्टी क्वेश्चंस के लिए thirty marks and plus thirty minutes दिए जा रहे हैं। दैट इज हाउ, मतलब मैं कह सकता हूँ कि भाई बहुत सुकून से आपको एग्जाम देने का मौका दिया जा रहा है। उसके बाद बड़ा बदलाव ये है कि पिछले साल तक, पिछले साल अगर पहली बार देखा है तो SBI CBO का पहला बार एग्जामिनेशन जो है दो हज़ार बीस में ही हुआ था।
और लेकिन उस समय रीजनिंग और क्वांट्स को यहाँ पर रखा गया था as a subject, but this is this time we can find that only banking knowledge and general awareness and then आपका इकोनॉमी वाला सेगमेंट है, कंप्यूटर है और इंग्लिश है। आप मतलब कह सकते हैं कोई कैलकुलेशन वाला पार्ट नहीं निभाना आपको यहाँ पर, कोई कैलकुलेशन कहीं करना ही नहीं है। इंग्लिश में कोई कैलकुलेशन नहीं है आपके पास। बैंकिंग नॉलेज 40 क्वेश्चन, 40 मार्क्स, 40 मिनट, मतलब हर एक क्वेश्चन के लिए आपको एक एक मिनट का वक्त दिया जा रहा है जहां पर कैलकुलेशन नहीं करना है। एक और पते की बात आपको नीचे नजर आ रही हो, येलो कलर से लिखा गया है कि there will be no penalty for wrong answers marked in the objective test. मतलब कि यहां पर कोई ऑब्जेक्टिव टेस्ट में पेनल्टी भी नहीं है, मतलब कि आपको बिल्कुल कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब कि अटेम्प्ट जो होने वाले हैं 120 में 120 अटेम्प्ट करके आएंगे हर एक बच्चे, इसमें कोई शक नहीं है। पिछले साल ऑफकोर्स हमारे पास देखा जाए तो कट ऑफ बहुत कम गया था, आप कह सकते हैं 200 नंबर में से, मुझे जहाँ तक याद आ रहा है 200 नंबर का ही था, हाँ 60 मार्क्स की हर एक सर्कल का मैं ऑब्जर्व किया, मैं उसमें लिख नहीं पाया हूँ आज, आज लेकिन मैं इसको अलग सेशन में आके बताऊंगा कि क्या रहा है कट ऑफ। लेकिन एक्चुअली में कट ऑफ क्यों नहीं रखा मैंने यहाँ पर, बिकॉज कट ऑफ का जो हमारा जो तरीका होता है वो एक्चुअली रेफरेंस के लिए होता है। लेकिन इस साल के एग्जामिनेशन का जो Syllabus है और पिछले साल का जो Syllabus है बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज है, अप्रोचेज में भी चेंजेस हैं, कोई सेक्शन कट ऑफ यहाँ पर नहीं है। ये भी एक और पॉइंट है जो आपको नहीं दिख रहा है, वो नीचे में है, वो पट्टी आ जा रही नीचे में है ना। तो यहाँ पर एक और पॉइंट मेंशन है जो इसमें लिखा गया है कि there is no sectional cut off. That means कि आपको ओवरऑल यहाँ पर 120 नंबर में से आप जितना अच्छा अर्न कर लें, जितना अच्छा ग्रैब कर लें मार्क्स, उतना ही आपके लिए मतलब बेटर होगा। सो सब्जेक्ट बहुत क्लियर है, English, banking knowledge and then आपका general awareness, oblique economy and then computer aptitude. सबके मार्क्स, नंबर ऑफ क्वेश्चन और टाइम सब कुछ आपके सामने है। तो मतलब पूरा खेल है, ये तो समझ में आ रहा है इस पूरे चीज़ों को देखने के बाद कि हर एक स्टूडेंट 120 क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ एग्जैक्टली पूजा परमार, इस एग्जामिनेशन के लिए एक्सपीरियंस चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। नाउ uh, इसमें डिस्क्रिप्टिव टेस्ट को थोड़ा सा एलेबोरेट कर दिया हूं मैं यहाँ पर। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में बताया गया कि the descriptive paper of 30 minutes duration with two questions of for 50 marks will be a test of English language, that is letter writing and essay will be there in this paper as as like you can say, जैसा कि हमारे you know SBI या फिर I P S P O के डिस्क्रिप्टिव पार्ट में होता है, जहां मेंस के बाद जो डिस्क्रिप्टिव होता है ठीक वैसा ही यहाँ पर भी रखा गया है, सेम वही पैटर्न है। ठीक है, आफ्टर दिस ऑफ कोर्स मुद्दे की बात कर लेते हैं। दैट मीन्स हम इससे पहले जो सारी बातें समराइज करते हैं, क्या क्या पॉइंट्स था यहाँ पर, मैं एक बार समराइज करता हूँ। यहाँ पर कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं, तो मैं समराइज कर रहा हूँ। अगर आपकी एज 21 से 30 साल तक के बीच में है, अगर आप जनरल कैटेगरी हैं तो, अगर आप ओबीसी से हैं तो 33, और अगर एससी एसटी से हैं 35, और बाकी जो भी रिलैक्सेशन है जिस इस कैटेगरी को वो आपका यहाँ मान्य है। दूसरी बात कि आप ग्रेजुएट के साथ साथ आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए बैंकिंग सेक्टर में, वो भी कहाँ पे, तो आरआरबीज में होने चाहिए, किसी भी रीजनल रूरल बैंक से आप मैं काम कर रहे हो आप दो साल एज एन ऑफिसर, साथ ही साथ आप किसी कॉमर्शियल बैंक में, दैट मीन्स कि स्केड्यूल्ड कमर्शियल बैंक से ताल्लुक रखते हो, वहाँ पे आपने काम कर रखा है, उसके दो साल का मिनिमम एक्सपीरियंस डिमांड किया गया है। तो आप SBI में CIRCLE BASED OFFICER के तौर पे आप फॉर्म भर सकते हैं। इस जो फॉर्म वैकेंसी आपकी आ जाइए, जिसकी फॉर्म भरने की जो तारीख है वो कल से शुरू हो जाएगी, दैट मीन्स नाइन्थ ऑफ दिसंबर से आप फॉर्म भरना शुरू कर सकते हैं और उनतीस तारीख तक फॉर्म भर सकते हैं। ट्वेंटी डेज का वक्त दिया गया है अप्रोक्सीमेटली आपको यहाँ पे।
ठीक है, ठीक है। So all the experienced bankers already जो बैंकर हैं लेकिन एक्सपीरियंस्ड बैंकर हैं, uh, दो साल का मिनिमम एक्सपीरियंस रखते हैं, you are welcome, you you can fill the form and you can start preparing for. ध्यान रखिएगा एग्जामिनेशन में सारा खेल यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि ऑब्जेक्टिव टेस्ट तो खैर है ही, लेकिन ऐसा ऑब्जेक्टिव टेस्ट है जहाँ पे कैलकुलेशन नहीं है, मतलब कि आपको बहुत अच्छा खासा करंट अफेयर्स, जनरल बैंकिंग का नॉलेज या फिर कह सकते हैं आप इकोनॉमी का नॉलेज होना चाहिए बहुत बेहतरीन तरीके से। वैसे तो आपके पास ऑलरेडी नॉलेज है भी, लेकिन इस वक्त में कंप्यूटर एप्टीट्यूड भी यहाँ पे एड ऑन के तौर पे है, इंग्लिश भी आपके पास एड ऑन के तौर पे है। That means you have no बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि आप बहुत अच्छे से मार्क्स ग्रैब कर सकते हैं। आपकी इंग्लिश भी मुझे लगता है ठीक ठाक ही होगी। बाकी आरआरबी में जो काम कर रहे हैं उनको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए इस चीज़ का। That means now I should talk about how to prepare for SBI CBO 2021, क्या करना चाहिए 21-22 एक्चुअली। सो अब एकदम सिंपल ऑब्जर्वेशन यहाँ पे हम लोग रखेंगे कि हमारे पास सब्जेक्ट के तौर पे क्या है, इंग्लिश है। अब अगर मैं कट ऑफ की बात करूं, पिछले साल जो कट ऑफ था, अगर हर एक सर्कल का मैं ऑब्जर्व करके जो बता सकता हूं आपको, ये था कि फिफ्टी से लेके सेवेंटी तक में सारा कट ऑफ निपट गया था, फिफ्टी से सेवेंटी तक बस ये कट ऑफ था पिछले साल का। लेकिन इस साल चूंकि पिछले साल सब्जेक्ट के तौर पे वहां पर बिल्कुल नो मैथ्स भी था, वहां पे रीजनिंग भी था, जहां से नेगेटिव मार्किंग या फिर कह सकते हैं कि नो बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पा रहे होंगे, ये भी चीज़ें हुई होंगी। लेकिन यहाँ पर 120 नंबर में से मुझे लगता है कट ऑफ ठीक ठाक जा सकता है। लेकिन ये भी बातें हैं, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, दैट मीन्स कि नेगेटिव तो जा नहीं सकता, पहली बात। और दूसरी बात यह भी है कि यहाँ पर कोई कैलकुलेशन वाला पार्ट नहीं कि आप स्लो रह गए, और काफ़ी ऑप्टिमम टाइम भी दिया गया है। तो इंग्लिश है सब्जेक्ट आपके पास है, आपके पास बैंकिंग नॉलेज का एक सब्जेक्ट है, you have current affairs plus economy कह सकते हैं, करंट अफेयर्स मतलब जनरल अवेयरनेस कह सकते हैं आप, यहाँ पर इकोनॉमी आपके सामने है एंड कंप्यूटर आपके पास यहाँ पर है। तो प्रोडक्टिव सब्जेक्ट के तौर पे यहाँ पे कौन कौन सा निकल के आ रहा है, मैं कहूँगा बैंकिंग से आप बहुत अच्छा नॉलेज अपने बैंकिंग से और यहाँ पर कंप्यूटर का जो सेगमेंट है यहाँ से आप अच्छा खासा मार्क्स निकाल सकते हैं। और अगर मैं कंप्यूटर का बात करूँ, ट्वेंटी क्वेश्चंस यहाँ पे हैं, ट्वेंटी मार्क्स हैं। दैट मीन्स मुझे लगता है कि यहाँ से आप बहुत अच्छा मार्क्स निकाल सकते हैं, बिकॉज कंप्यूटर का जो सब्जेक्ट है एप्टीट्यूड, जो हमारे पास पतली पतली बहुत सारी किताबें आती हैं, Adda247 के पास भी अपने पास कंप्यूटर एप्टीट्यूड की बेहतरीन किताब है, और या फिर क्लासेस जो आपको कराई जाएंगी, जो भी क्लासेस कराई जाएंगी वहाँ पे कंप्यूटर का बहुत अच्छा आपको नॉलेज दे दिया जाएगा, ताकि आप जो भी आपके पास नॉलेज अगर है भी तो भी वो बाद में जो रिविजन होगा उससे काफ़ी हेल्प मिलेगा आपको यहाँ पर। दूसरी बात, करंट अफेयर्स में और इकोनॉमी में, करंट अफेयर्स दैट मीन्स कि जनरल अवेयरनेस प्लस इकोनॉमी लिखा गया Syllabus में आपके, that means that is actually about this current affairs thing. तो करंट अफेयर्स एंड इकोनॉमी इस सेगमेंट से आई थिंक थर्टी क्वेश्चंस का डिमांड किया गया, थर्टी क्वेश्चंस राइट। हमारे पास थर्टी क्वेश्चंस यहाँ से हैं, फोर्टी क्वेश्चंस यहाँ से, दैट मीन्स कि थर्टी क्वेश्चंस हमारे पास इस जगह से हैं, थर्टी क्वेश्चंस, और यहाँ से फोर्टी क्वेश्चंस। अगर मैं अनुमान लगाऊं जो मेरा अनुभव है उसके आधार पर, थर्टी क्वेश्चंस यहाँ से। इंग्लिश में भी मुझे नहीं लगता, देखो पेपर के लेवल पे भी डिपेंड करेगा कि किस लेवल पे वो इंग्लिश का डिमांड कर रहे हैं, बट ऑफकोर्स मुझे लगता है कि अगर वो वो एक्सपीरियंस्ड ऑफिसर का डिमांड कर रहे हैं और एक्सपीरियंस्ड ऑफिसर का टेस्ट ले रहे हैं, तो मुझे लगता है इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट काफ़ी अच्छा होने वाला है। मतलब इंग्लिश टेस्ट, इंग्लिश लैंग्वेज जो होगा ये थोड़ा सा ठीक ठाक डिमांड करेंगे यहाँ पर ये लोग। और मुझे ये जो तीस क्वेश्चन आपको दिख रहा है, ये तीस क्वेश्चन यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे से पढ़ाई करना पड़ेगा, चाहे वो रीडिंग कॉम्प्रहेंशन हो जाए या फिर वो क्लोज टेस्ट हो जाए या फिर वो एरर्स हो गए, वो सारे सेगमेंट मुझे लगता है प्रोडक्टिव होंगे, अच्छे होंगे यहाँ से। मतलब standard level of question you can observe here.
बाकी ये तीनों सेगमेंट तो ऐसा है कि भाई घर से पढ़ के ऐसा जाएं कि मतलब 40 30 70 और यहाँ पर 20 90, दैट मीन्स 90 मार्क्स में से आप कोशिश कीजिएगा कि आप यहाँ से मैक्सिमम मार्क्स ग्रैब कर पाएँ। और करंट अफेयर्स का जो सेगमेंट है यहाँ पर मिनिमम 6 मंथ तो पढ़ना ही पड़ेगा आपको। करंट अफेयर्स मिनिमम 6 मंथ्स का करंट अफेयर्स तो आपको क्लियर होना चाहिए। और बैंकिंग अवेयरनेस एक बहुत बढ़िया सेगमेंट होगा जहां से कि आप पूरे मार्क्स निकाल सकते हैं, मतलब पूरे in the sense out of 40 आप 30 मार्क्स तक पहुंच सकते हैं, बिकॉज ऑलरेडी आपको बैंकिंग अवेयरनेस काफ़ी अच्छी होगी, आपकी बैंकिंग नॉलेज ऑलरेडी बहुत अच्छी होगी। That means they will ask you question from deep deep somewhere, नहीं डीप इनसाइड सवाल कहीं ना कहीं पूछने वाले होंगे आपको 40 क्वेश्चन। और इसको इसकी रिवीजन, इसके बारे में जितनी भी पढ़ाई होगी वो ऑफकोर्स हम लोग करा ही रहे होंगे। दैट मीन्स कि all the knowledge you have and plus whatever will teach you, or you can say will help you in the in your preparation, will help you to get the no CBO job. So vacancy भी इस बार पिछले साल थोड़ा कम है, लेकिन मैं कहूँगा कि अच्छा है क्योंकि बैकलॉग भी पिछले साल का बहुत सारा है। बैकलॉग की अगर बात करें तो जनरल कैटेगरी में तो बैकलॉग नहीं है पिछले साल के तौर पे, बिकॉज 126 जो आपने पोस्ट देखा वहां पर 1100 फ्रेश वैकेंसी है, 126 आपके पास बैकलॉग है। दैट मीन्स कि बहुत जगह पे बैकलॉग रह गए, मतलब कुछ कैटेगरीज में बैकलॉग रह गए हैं, मतलब इस बात को आप समझिएगा। दैट मीन्स कि वैकेंसी हमारे पास ठीक ठाक है, आप युद्ध की लड़ाई कीजिए और मतलब युद्ध कीजिए और निकल लीजिए, ये वाली कहानी है। सो बैंकिंग अवेयरनेस और current affairs, 6 month current affairs, banking awareness, that means that is very much important. बहुत सारे अपडेशन है, बहुत सारे अपडेट होते रहते हैं और आपके नॉलेज में अपने बैंक का तो होगा ही, लेकिन बाकी सारे बैंक का नॉलेज इकट्ठा करने के लिए ऑफकोर्स आपको बहुत ही प्रिसाइजली बैंकिंग अवेयरनेस को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, बैंकिंग नॉलेज लेना पड़ेगा। बहुत सारी चीज़ें तो कॉमन रहेंगी, बहुत सारी चीज़ें डिफरेंट भी रहने वाली हैं। ठीक है, ठीक है, चलो। Jaipur is good, Bhopal had highest cut off. हाँ, but cut off was not that much high ना, मतलब इन द सेंस देखो अब कट ऑफ पे हम चर्चा हमें करना भी नहीं चाहिए इस बार। मतलब if will talk about cut off in this examination, is for this examination like SBI CBO, that means हम लोग कहीं ना कहीं गलत कर रहे होंगे, क्योंकि पिछले साल का पैटर्न बहुत अलग था, इस साल का पैटर्न बहुत अलग है। So we should not talk about cut off. There is no negative marking, there is no sectional cut off. That means 120 सवाल तो सब लोग करके आने वाले हैं। हाँ, मतलब इन द सेंस थोड़ा बहुत लक भी मैटर करेगा, कुछ तुक्केबाजी भी हिट करने वाली चीज़ें होंगी, तो we should not talk about that. हमें अपने तरफ से फुल टू पढ़ के जाना चाहिए, बहुत बेहतरीन पढ़ के जाना चाहिए। ऐसे सेगमेंट है जो कि बहुत पहले से तैयार करके रख सकते हैं आप। आपके जो सेशंस होंगे, जो क्लासेस होंगी, उसको आप नाइट टाइम में आप अगर पढ़ें ज़्यादा बेटर होगा आपके लिए। ऑफिस से आने के बाद पढ़िए आप आराम से सुकून से, दो दो तीन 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 घंटे भी अगर आप डेली देंगे अगर कॉन्सेंट्रेशन से, मुझे लगता है काफ़ी अच्छा हो जाएगा। और आज के आज के ज़माने में सबसे अच्छी चीज़ है कि ऑनलाइन स्टडीज़ हैं, जिसमें कि वर्किंग कैंडिडेट को बहुत सपोर्ट मिलता है, बहुत हेल्प मिलता है। वैसे तो सबके लिए बहुत फ्रूटफुल चीज़ है, लेकिन जो लोग ऑलरेडी बिजी हैं, अपने कहीं पे इसके एक टाइम स्पेंड खर्च कर रहे हैं कहीं पे जॉब में, उनके पास कोई अवसर नहीं बचता है कि वो घर पे आने के बाद पढ़ाई कब करें। तो इसके लिए ऑफकोर्स हम लोग हैं, दैट मीन्स ऑनलाइन क्लासेस हैं।
और ये बहुत फ्रूटफुल है उनके लिए। So this is the batch we are coming up with, that means 22 दिसंबर से क्लासेस शुरू हो जाएंगी आपके लिए। So SBI CBO Circle Based Officer Complete Live Batch starting from twenty two twenty second of December 2021। और टाइम में भी अपडेशन हो सकता है, 4 PM to 7 PM होता है, ये 7 टू 10 PM हो जाए तो ये थोड़ा सा अपडेशन देखने को मिल सकता है, 6 टू 9 PM हो सकता है, बिकॉज आपके ऑफिस का वर्किंग आवर का भी ख्याल रखा जाएगा इस बैच में, थोड़ा ध्यान रखिएगा इस बात का। अभी ये आज ही notification है तो जल्दी में जो भी आपके पास बैच आई है वो आपके सामने रख दी गई है, लेकिन ध्यान रखिएगा सारे जो फैकल्टीज आपको दिख रहे हैं यहाँ पर, आशीष सर हैं, यहाँ पर वैभव सर हैं, उदेशा मैम है और ये हमारे पास सर हैं। दैट मीन्स सारे के सारे लोग आपको बेहतरीन डिस्कशन करने वाले हैं, कंप्यूटर से लेके इंग्लिश से लेके करंट अफेयर्स, बैंकिंग अवेयरनेस सबके लिए, ठीक है। So that's all from my side. I hope कि आपको मैंने सारे इन्फॉर्मेशन दे दिया है सब्जेक्ट वाइज। सब्जेक्ट में आपके पास जो भी सब्जेक्ट पर रखे गए हैं, there is no section cut off, there is no negative marking. इस एग्जामिनेशन रिटन टेस्ट के बाद आपका डिस्क्रिप्टिव होगा 50 नंबर का, फिर आपका स्क्रीनिंग है, स्क्रीनिंग के बाद इंटरव्यू है। That is the whole phase of this examination. Eligible लोग कौन कौन से हैं, एज क्या है भाई आपका, तो 21 से 30 तक है, और आप एलिजिबल लोग जो होने चाहिए एक्सपीरियंस होने चाहिए 2 साल किसी बैंकिंग, बैंकिंग सेक्टर में, दैट मीन्स कि ऑफिसर के तौर पे। That's all from my side, thank you so much. But before that I will tell you how to enroll in this batch. इस बैच के लिए आप Adda247 का ऐप आपके पास होना चाहिए। अगर Adda247 का ऐप नहीं है तो इंस्टॉल कर लीजिएगा, और Adda247 के ऐप पे जाने के बाद आपको SBI CBO नजर आ जाएगा वहाँ पे, या फिर सर्च कर लीजिएगा आप SBI CBO वहाँ सर्च इंजन में। And then after you can use this referral code to enroll yourself. Y one double eight इस रेफरल कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं आप to get maximum discount. So Adda247.com की जगह पे आप अड्डा का ऐप इस्तेमाल कीजिएगा, जहाँ पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, दैट मीन्स कि इस रेफरल कोड के आधार पे इस बैच में। Signing off, thank you so much, bye bye, take care, study well and blessings.